Hello everyone, welcome to study guide tutorials, study guide tutorials में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम June 2018 की important appointments cover करेंगे जो की आपके exams के लिए SSE CGL के exam के लिए काफी ज़ादा important है इससे पहले हम January से लेकर March और April और May के important appointments cover कर चुके हैं तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जरूर देख लीजे और साथ में आप इसका 3 PDF जो है description box से download कर सकते हैं ताकि जब आप exam के लिए revision करने जाएं तो आप easily इसको revise कर सके तो start करने से पहले मेरी आपसे request है कि अगर आप channel पर new है और अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो कर लीजे ताकि जोगी next video upload हो उसका notification आपको directly मिल जाए और आपको search करने की जरूरत बिल्कुल भी ना पड़े और प्लीज वीडियो को like और share जरूर कीजे कि जब आप like और share करते हैं तब हमें बहुत साथ प्रुचाहन मिलता है कि मच्छे से अच्छे content के साथ आपको वीडियो प्रुवाइड करें और आपने जो आपकी requirement है अगर आप किसी topic पर वीडियो चाहते हैं तो इसको comment box में लिख सकते हैं तो हम हमाई कोशिश रहेगी कि आप तक वो वीडियो जरूर पहुचा सके तो start करते हैं appointment June 2018 के साथ पहली slide के जो appointment से वह है vigilance commissioner in Central Vigilance Commission देखिए ये Central Vigilance Commission के जो Vigilance Commissioner जो appoint करे गए है इनका नाम है शरत कुमार तो यह important appointment है आपको याद रखने हैं CVC के जो Commissioner appoint करे गए है उनका नाम है शरत कुमार नेक्स में आते है येस bank MDN CEO तो MD Managing Director और CEO किसका येस bank का किसको बनाया गया है तो ये इनका नाम आपको याद रखना है इनका नाम है राना कपूर additional charge of tripura governor देखिए tripura जो है ये नौर्थी स्टेट है सेवन सिस्टर स्टेट में ये स्टेट काउंट होता है और यहां का जो additional charge दिया गया है tripura गवर्नर का क्योंकि यहां के जो अभी governor है वो प्रेजेंटली लीव पे हैं तो वह वेस्ट बेंगॉल के governor जिनका नाम है केशारी ना त्रिपार्टी इनको additional charge दिया गया है इस त्रिपुरा governor नेक्स में आदर chairman of BAFTA BAFTA क्या है British Academy of Film and Television Arts और यहां के जो chairman अभी हाली में appoint करें गए है उनका नाम है पीपा Harris तो आपको उनका नाम याद रखने है काफी important appointment आपके exam के लिए new prime minister of Spain Spain के जो new prime minister बनाए गए है Spain देखें यह यूरोप की country है और इससे जो country इसके border पे है वो France है तो अगर आप location देख लें तो आपके exam के लिए आपको शायद इससे कोई question पूछ लिया चा सकता है तो new prime minister of Spain is Pedro Sanchez तो आपको उनका नाम याद रखना है बहुत important country है आपके exam के लिए और साथ में जितने भी newly appointed prime minister और president है countries के जो हम आपको बता रहे हैं प्लीज याद करके जाएगे क्योंकि SAC के favorite questions है कि वो जो भी newly appointed president या प्राइम मिनेस्ट होते हैं उनसे exam में जरू short question पूछा जाता है नेक्स में आते है president of Egypt तो Egypt देखे ये एफ्रिका की country है और इसके जो new president जो appoint करें गए हैं उनका नाम है अब्दिल फता अल्सेसी तो आपको उनका नाम याद रखना है चीफ secretary of Uttar Pradesh उत्तर प्रदेश के chief secretary जो appoint करें गए हैं उनका नाम है अनूप कुमार पांडे तो आपको उनका नाम याद रखना है new chief justice of Nepal नेपाल हमारे इंडिया का जो है bordering country है और काफी अच्छी relation है international relations है नेपाल के साथ और यहां के जो new chief justice appoint करें गए हैं उनका नाम है दीपक राज जोशी तो आपको उनका नाम याद रखना है secretary in ministry of coal तो ministry of coal के जो secretary appoint करें गए हैं इनका नाम है इंदर जीत सिंह new chairman of cbiz cbiz की full form है central board of indirect taxes and customs और यहां के जो new chairman appoint करें गए हैं बहुत जादा important appointment है आपको इसका question मिल सकता है ससी के exam में तो इनका नाम है एस रमेश next में आते है brand ambassador of sikkim government देखे sikkim जो है यह important Indian state है अगर आप इसके map में location देखेंगे तो आप देखेंगे कि यह तीन country के साथ border share करती है बुटान नेपाल और चाइना तो काफी important state है sikkim और यहां के जो brand ambassador appoint करें गए है वो है एयार रह्मान जो की एक music composer है तो आपको इनका नाम याद रखना है MDN CEO of ICICI Prudential Life Insurance Company तो जो managing director और CEO बनाए गए है ICCI के Prudential Life Insurance Company के इनका नाम है NS Kanan तो यह आपको याद रखना है Chief Justice of Punjab and Haryana High Court देखिया आपको एक बात या रखने है कि Punjab और Haryana जो है इनका एकी High Court है और इनकी जो capital है वो भी एकी है चंडिगर तो यह points आपको याद रखने है है हमने यह video बना रखा है इस पे एक तो आप वो video देख सकते हैं पॉलिटी के प्लेलिस्ट में तो यहां के जो Chief Justice अपॉइंट करेंगा है पंजाब and Haryana High Court के उनका नाम है कृष्णा मुरारी तो यह important appointments है जो की June 2018 की है इससे पहले हम May, April और January से लेकर मार्च तक की महीने की important जो भी appointments है उसको cover कर चुके है यह important section है आपके exam के लिए तो प्लीज इसको जरूर करके जाए इसको cover up कीजिए ताकि आप exam में इसमें एक भी marks लूज ना करें तो यह थी important appointments तो अगर आप चानल पर new है और आपने चानल को subscribe नहीं किया है तो अभी कर लीजे ताकि जो भी नेक्स वीडियो अप्लोड हो उसका notification आपको directly मिल जाए और अर्मारा facebook page is study guide tutorials आप इसको search कर सकते है facebook पे और join कर सकते है email id is tutorialstudy at gmail.com आप इसमनी कोई भी query sign कर सकते है YouTube channel is study guide tutorials प्लीज इसको ज़रू subscribe कीजिये और यह channel जो है यह useful है आपके सभी exams जैसे SSECGL, CPU, Banking, NTPC and Government jobs के लिए so if you like this video then subscribe to our channel and share this so that we can help you in every possible way so thank you everyone